Morning, welcome back to CivilGyan. आप सभी का सिविल ज्ञान में स्वागत है। आज की क्लास में हम करने वाले हैं जो आपका UPMRC JE का पेपर हुआ था, उस पेपर के पूरे जो आपके क्वेश्चन थे, नब्बे क्वेश्चन उसमें टेक्निकल में आए थे, हम सबका सोल्यूशन करने वाले हैं और देखने वाले हैं किस लेवल का आपका पेपर था और क्या उसका जो आप लोग कहते हो टी सी एस पैटर्न, क्या उसका टी सी एस पैटर्न था। ठीक है, देख लेते हैं। चलो, उससे पहले अगर आपने हमारी UPMRC JE की आंसर की आउट की अगर वीडियो ना देखी हो तो उसको ज़रूर देखिएगा। उसमें हमने बता रखा है कि सेफ स्कोर कितना होना चाहिए और इसमें कट ऑफ क्या रहने वाली है। पहला क्वेश्चन है जो कि आपके सर्वेइंग से पहला क्वेश्चन है कि इसमें क्वेश्चन में कह रहा है कि अगर एक कोई आपके पास कोई क्लोज ट्रेवर्स है,
قل إنما أنا نذير.
if a close traverse consist of five sides then the summation of the all include angle. आपको पता है कि क्लोज ट्रेवर्स जो होता है कुछ इस तरीके से होता है, जो आपका पूरे तरीके से क्या होता है, क्लोज होता है। तो क्लोज ट्रेवर्स में क्या होता है, चाहे वो एंटी क्लॉकवाइज हो चाहे वो क्लॉकवाइज हो, तो उसमें जो इंक्लूड एंगल का जो मान होता है वो आपका होता है two n minus four into ninety करके आपका होता है, आप सभी को पता है। जहाँ पे कह रहा है कि एन अब आपकी फाइव साइड है तो एन बराबर कितना हो जाएगा आपका फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पे एन का मान अगर पाँच रखोगे, दो गुणे पाँच माइनस चार गुणे फिर नब्बे करोगे तो पाँच नहीं दस में चार के छः, पाँच सौ चालीस आपका आंसर आता है। ठीक है, ये तो हो गया इंक्लूड एंगल की बात। अगर मान लो कभी आपसे पूछ ले कि एक्सक्लूडेड एंगल कितना होता है तो वो two n plus four into ninety, इसको भी आपको ध्यान रखना होगा। ठीक है, अगर लेकिन यहाँ पे पूछा है इंक्लूड का तो two n minus four into ninety आपको कर देना है। ठीक है, तो जहाँ पे एन का मान कितना है फाइव है, तो फाइव रखने पर आपकी वैल्यू कितनी आ जाती है पाँच सौ चालीस। तो ये तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, आसान था, इसमें कोई गलती की गुंजाइश नहीं थी। तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा आपका फाइव फोर्टी हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख नहीं रहे होंगे <coughs> पर आपको जो है समझ में तो आ ही रहा होगा क्या है इसमें क्वेश्चन में करना क्या था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका सॉइल मैकेनिक्स का क्वेश्चन है, जो कि कॉम्पैक्शन के चैप्टर से ये संबंधित क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया है कि which of the following compaction equipment is predominantly use compact granular soil of shallow depth. अगर मान लो कॉम्पैक्ट ग्रेनुलर सॉइल है और वो शैलो डेप्थ पर है तो उसके लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाएगा। जैसे कि आप सभी को पता है कि वाइब्रेटरी, वाइब्रेटरी जो रोलर होते हैं, जहाँ पे आपको कोहेशनलेस सॉइल देखने को मिलती है, वहाँ पे यूज किया जाता है। तो इसका भी जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा वाइब्रेटरी रोलर प्रकार से। आपको पता है जो सी फुट, एक आपका सी फुट रोलर होता है तो आपका कोहेसिव सॉइल प्रकार के सॉइलों के लिए यूज किया जाता है। Pneumatic toy, pneumatic tyre roller होता है जो कि क्रस्ट ग्रेवल सिल्ट वगैरह में इसका यूज किया जाता है। तो ये आपके सॉइल मैकेनिक्स का क्वेश्चन है और कॉम्पैक्शन के चैप्टर से संबंधित क्वेश्चन है, तो आप इसको देख सकते हो। एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है, मतलब कोई भी एग्जाम हो आपको यहाँ से कोई ना कोई एक क्वेश्चन देखने को मिल जाता है कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट किसके लिए यूज किया जाता है, मतलब कौन सा इक्विपमेंट किस प्रकार के कॉम्पैक्शन में यूज होता है। तो भविष्य में अगर आप कोई एग्जाम देने जाएँ तो सब इस, इस बात को नोट करके रख लीजिए कि हाँ कॉम्पैक्शन के इस चैप्टर को हमको रिवाइज करके ज़रूर जानना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है जो कि फ्लूइड मैकेनिक्स का क्वेश्चन है, जिसमें पूछा गया है आपसे कि लॉस ऑफ हेड कितना होगा in the front of pipe can be express as. आप सभी को पता है कि फ्लूइड मैकेनिक्स में एक चैप्टर आपका होता है कि flow through, flow through pipe, ठीक है, वो चैप्टर का नाम क्या है आपका, फ्लो थ्रू पाइप की, फ्लो थ्रू पाइप की पाइप से अगर जब भी पानी का फ्लो होगा तो आपको वहाँ पे लॉस देखने को मिलता है। सबसे ज़्यादा लॉस आपको जो एक होता है मेजर लॉस देखने को मिलता है, फिर आपका माइनर लॉस देखने को मिलता है। मेजर लॉस में आपका जो फ्रिक्शन वाला लॉस होता है वो सबसे ज़्यादा लॉस देखने को मिलता है मेजर लॉस का। जबकि अगर हम माइनर की बात करें तो इसमें आपको देखने को मिलता है कि कभी-कभी तो पूछता है कि सडन एक्सपेंशन हो रहा है पाइप में, कभी-कभी सडन कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, फिर पाइप के इनलेट पे कितना डिस कितना होगा, पाइप के एग्जिट पे कितना होगा, पानी बाहर एग्जिट कर रहा है, या इस तरीके से जो ये आपके छोटे-मोटे जो बेंड की वजह से जो लॉस होता है, तो ये सब माइनर लॉस में आते हैं। जबकि आपका जो सबसे मेजर लॉस होता है वो आपके फ्रिक्शन लॉस के कारण होता है। आपको पता होगा विस्बेक फार्मूला हम लोग यूज करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे लेकिन जो फ्लो थ्रू पाइप होता है जब भी आपके इनलेट या एग्जिट पे बात करता है तो वहाँ पे जो लॉस हमको देखने को मिलते हैं वो point five V square by two G के फॉर्म में होते हैं। तो क्वेश्चन भी यही पूछा गया है कि आपका जो पाइप में फ्लो होता है इन फ्रंट ऑफ पाइप वो कितना होता है, point five V square by two G होता है। यहाँ पे आपको इस बात को ध्यान रखना होगा कि जब भी आप में <clears throat> जब भी आप एग्जाम में जाएँ तो इस प्रकार की छोटी छोटी चीज़ों को भी रिवीजन करके जाना है। आपको मैं बता दूँ कि इस प्रकार इस बार जो आपका जो UPMRC JE का एग्ज़ाम हुआ था उसमें कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं था, मतलब ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं था। अभी आप देखोगे ही, आप देख ही रहे होगे कि हाँ बेसिक क्वेश्चन है जो कि आपके, आपको यहाँ पता होना चाहिए। अगर आपको पता होगा तभी कर पाओगे, नहीं पता होगा तो आपको छोड़ना ही पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, जो कि सर्वेइंग का क्वेश्चन है, उसमें क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन को पढ़ते हैं। If one of the angle in a triangle measure less than thirty it is a well defined triangle. तो मैं आपको बता दूं कि जो वेल डिफाइंड ट्रायंगल होता है आपको चेन सर्वे के अंदर सुनने को मिलता है।
या शायद हाँ चेन सर्वेइंग हम लोग के अंदर देखने को मिलता है। यहाँ पे मतलब कि सु, इसको हिंदी में बोले तो इसको कहते हैं सु आकारीय त्रिभुज। सु आकारीय त्रिभुज मतलब हो गया कि वेल डिफाइंड ट्रायंगल कौन सा होगा। वेल डिफाइंड ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है कि जिसका कोई भी एंगल साठ से कम ना हो, एक सौ बीस से अधिक ना हो, इसके बीच में होता है। पर अगर कोई भी एंगल अगर लेस देन थर्टी हो जाएगा तो या लेस देन थर्टी होगा तो क्या वो वेल डिफाइंड ट्रायंगल में आएगा? नहीं। तो यही क्वेश्चन पूछा गया था, क्या वो वेल डिफाइंड ट्रायंगल होगा? नहीं होगा भैया, कि साठ से एक सौ बीस के बीच में होना चाहिए, थर्टी की वहाँ पे कोई बात नहीं रहने वाली है। तो आपको सभी को पता है भैया कि आपका हमारा जो सर्वेइंग होता है, सर्वे की जो हम लोग प्रोसेस करते हैं, सर्वेइंग की अगर बात करें तो सर्वेइंग में हम क्या करते हैं, कोई भी ज्ञात अज्ञात बिंदु होते हैं उनकी हम लोग लेवलिंग के द्वारा या हम लोग चेन सर्वेइंग के द्वारा उनकी स्थिति को निर्धारण करते हैं। अगर बात करें आपको चेन सर्वे में तो आप सभी को पता है कि चेन सर्वे में हमारे पास कई प्रकार की चेन होती है, आपकी जैसे इंजीनियर चेन होती है, फिर आपकी रेवेन्यू चेन होती है, फिर आपकी गंटर चेन होती है, फिर आपकी जो है मीट्रिक चेन होती है। ठीक है, हम लोग यहाँ पे टेप वगैरह का भी यूज़ करते हैं, लिनन टेप हो गया, मेटलिक टेप हो गया, और आपका जो है वायर्ड का टेप हो गया, मस्ट टेप हो जाता है। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे आपको रंजिंग रॉड देखने को मिलता है, फिर यहाँ पे आपको पेग भी देखने को मिलता है, यहीं पे आपको पेग का भी काम देखने को मिलता है। तो चेन सर्वेइंग में आपका कोई भी, अगर आपसे कोई पूछे कि क्या चेन सर्वे के अंदर कोई एंगल नापा जाता है, नहीं, चेन सर्वे में कोई भी आपको एंगुलर मेजरमेंट करने की आवश्यकता नहीं होती, ओनली लीनियर मेजरमेंट की आवश्यकता यहाँ पे देखने को मिल, देखने को मिलती है। तो ये सारी बातों को आपको ध्यान रखना होता है, चाहे जो भी सर्वेइंग हो, हर चीज़ को ध्यान रखना होगा आपको। तो क्वेश्चन का जो आपका आंसर होगा नो, कि वेल डिफाइंड ट्रायंगल के लिए आपका कोई भी एंगल तीस से कम नहीं होना चाहिए, उससे अधिक ही आपका होना चाहिए, अदरवाइज वो आपका वेल डिफाइंड ट्रायंगल नहीं होगा। सो अगर त्रिभुज मतलब वेल डिफाइंड ट्रायंगल मतलब क्या होता है कि इस प्रकार मतलब एक कार्य को आसानी हो जाता है, कैलकुलेशन ईजी होती है, या हम लोग जो कहते हैं कि जो एक्यूरेसी होती है वो बहुत ही सही होती है, मतलब जो एरर के चांसेस होते हैं बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, अगला क्वेश्चन है हमारा जो कि यही देखो, यही क्वेश्चन आपका है कि फ्लो थ्रू पाइप का फ्लूइड मैकेनिक्स का क्वेश्चन है। कह रहा है कि select the Darcy formula, select the Darcy Weisbach formula from the given option. आपको बताना है डार्सी वेसबैक फार्मूला। आपको सभी को पता है कि जब भी फ्लो थ्रू पाइप होगा, मतलब अगर कहीं पाइप से पानी का फ्लो होगा तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा फ्रिक्शन का लॉस देखने को मिलेगा, और फ्रिक्शन का लॉस वो इतना होता है कि उसके लिए हमारे जो है जो निकल के आता है, वैल्यू जो निकल के आती है, जिसको हम लोग एच एफ कहते हैं, वो हमारा होता है एक F L V square divide by two G. यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे जो एफ आपको वो आपका फ्रिक्शन फैक्टर है, फ्रिक्शन फैक्टर का होता है। पर जो एफ इक्वल टू एक फोर एफ डैश होता है, यहाँ पे आपका एफ डैश जो है वो आपका फ्रिक्शन का कोफिशिएंट है। तो जब भी कभी फार्मूला देखने को आपको मिलता है four F dash L V square divide by two G D देखने को मिलता है, तो वही ऑप्शन के साथ हम जाएंगे। तो यहाँ पे आप देखोगे तो ये वाला फार्मूले में ऑप्शन नंबर सी वाले में जो है आपको थोड़ा ऑप्शन में दिक्कत होगी, पर थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा। इस वाले ऑप्शन में जो आपका होगा, जो यहाँ पे four, four F L V square by two G D देखने को मिलेगा, तो वो आपका आंसर जो हो जाएगा करेक्ट आंसर होगा। तो आप इसको समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि sluice valve is a oblique an. क्या होता है स्लूस वाल्व? स्लूस वाल्व जो आपका होता है, क्या गेट वाल्व होता है, एयर रिलीफ वाल्व होता है, चेक वाल्व होता है, कि आपका जो है गेट वाल्व होता है, कि प्रेशर रिलीफ वाल्व होता है। तो आपको बता दूं भैया, जो स्लूस वाल्व होता है आपका गेट वाल्व होता है, जो कि आपको एक रेगुलेशन के कार्यों के लिए यूज किया जाता है। प्रेशर रिलीफ वाल्व जो होता है वो प्रेशर को रिलीफ करता है, एयर रिलीफ वाल्व जो एयर को, और आपका चेक वाल्व जो होता है कोई ओनली वन डायरेक्शन में फ्लो को अलाउ करता है। अदरवाइज मतलब कुछ इसके बनावट इस तरीके से होती है। अगर मान लो पानी का फ्लो इधर से आ रहा है तो ओपन होकर के पानी फ्लो करता रहेगा, पर जैसे ही पानी फ्लो बंद हो जाएगा तो ये जो है अपना बंद हो जाता है। तो मतलब एक ही डायरेक्शन में पानी के फ्लो होने को देता है। इस बात को भी आपको ध्यान रखना होगा। अगला क्वेश्चन आपका लेबलिंग से है कि the type of labelling in which the label is set up at several suitable position and staff reading are taken till the last sighted point is known as. तो आप सभी को पता है भैया कि जो ऐसा काम हम किस प्रकार की लेबलिंग में करते हैं, तो विभिन्न प्रकार के पोजीशन पर रखते हैं और फिर उसकी लेबलिंग करते हैं। तो ये आपका डिफरेंशियल लेबलिंग में ऐसा काम किया जाता है। डिफरेंशियल लेबलिंग के अंदर विभिन्न प्रकार के बिंदुओं पर, पर आपको लेबल को सेट किया जाता है, फिर आपका जो है रीडिंग, रीडिंग को ली जाती है, फिर लास्ट साइटेड पॉइंट पर भी अपना जो है लेबलिंग को किया जाता है। तो आपका इसका आंसर जो होगा डिफरेंशियल लेबलिंग आपका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन भी आपका है जो कि कॉम्पैक्शन एनर्जी मतलब कॉम्पैक्शन का इफेक्ट है। With increase in compacting effort the maximum dry density of soil. तो आप सभी को ये कर्व तो याद ही होगा, इस कर्व से आप लोग परिचित होंगे कि यहाँ पे इस प्रकार का जो यहाँ पे जो निकल के आता है, यहाँ पे आपका गामा डी होता है, और गामा डी के साथ साथ यहाँ पे आपका जो है ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट होता है। तो ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट के बारे में बात की जाए तो वह अनुकूलतम मतलब वह न्यूनतम जलांश होता है जिस पर आपकी सॉइल की जो गामा डी होता है वो मैक्सिमम होता है। पर अगर हम यही कॉम्पैक्टिंग इफर्ट को बढ़ा दें, अगर कॉम्पैक्शन के इफर्ट को बढ़ा दें तो उससे क्या होगा कि ये जो कर्व होता है थोड़ा ऊपर की ओर ऐसे शिफ्ट हो जाता है। शिफ्ट होने का मतलब क्या होगा कि उससे कम ही जलांश पर आपको गामा डी मैक्सिमम मिलने की कोशिश करता है। मतलब जैसे जैसे हम लोग कॉम्पैक्शन के इफर्ट को बढ़ाएंगे, अगर आप कॉम्पैक्शन के इफर्ट को जैसे जैसे आप बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे आपकी जो है ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट की वैल्यू कम होती जाएगी और गामा डी का मान जो है बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो यही क्वेश्चन पूछा गया है कि with increase in compacting effort the maximum dry density of the soil, maximum dry density आपके सॉइल पे क्या इफेक्ट पड़ेगी। तो आपको ध्यान रखना इस बात का कि जो मैक्सिमम ड्राई डेंसिटी आप, आपकी सॉइल होगी वो आपकी क्या होती है, इंक्रीज कर जाती है। क्या होती है भैया, वो इंक्रीज कर जाती है। जैसे जैसे अगर हम लोग कॉम्पैक्टिंग इफेक्ट को बढ़ाते जाएंगे तो आपकी जो गामा डी की वैल्यू होगी वो आपकी क्या होती है, इंक्रीज करती जाती है। इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्या कहता है कि यहाँ पे कंटूर के बारे में विशेषता बताई गई हुई ज़्यादा following is a characteristic of contour. तो इनमें से कौन से कंटूर की विशेषता है? जो तीन ऑप्शन थे वो तीनों ऑप्शन आपके कंटूर की विशेषता को नहीं बता रहे थे। बाकी एक ऑप्शन जो था आपको पता होगा कि दो केस होता है, एक आपका होता है ओवर हैंगिंग, एक आपको देखने को मिलता है ओवर, ओवर हैंगिंग क्लिफ का केस। इस केस में क्या होता है कि जब भी आपकी कोई कंटूर लाइन होती है तो वहाँ पे क्या करती है, एक दूसरे को क्रॉस कर देती है ईच अदर को। तो ये जो है एक प्रकार के कंटूर की क्या है विशेषता है। और एक जो वर्टिकल क्लिफ होती है, वर्टिकल क्लिफ में, वर्टिकल क्लिफ के केस में क्या होता है कि जो भी कंटूर लाइन होती है वहाँ पे क्या हो जाती है, यूनाइट, यूनाइट हो जाती है, मतलब एक गामी एक ही बिंदु से होकर ऐसे क्रॉस करने लगती हैं। तो ये दो विशेषताएं हैं, और भी सारी विशेषताएं हैं, पर इस क्वेश्चन में जो पूछा गया था तीन विशेषताएं अलग बताई गई थी और एक विशेषता ऐसी थी जो आपके कंटूर के बारे में सही जानकारी दे रही थी। तो आपको यही इसका आंसर देना था कि ओवरहैंगिंग क्लिफ के, ओवरहैंगिंग क्लिफ के केस में क्या होता है कि ओवरहैंगिंग के केस में क्या होता है कि आपकी जो कंटूर लाइंस होती है वो आप दूसरे को क्रॉस कर देती है ईच अदर से, और आपको वर्टिकल क्लिफ के केस में क्या होता है वो आप दूसरे के यूनाइट हो जाती हैं। तो इस बात को ध्यान रखना होगा। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्या कहता है, अगला क्वेश्चन आपका है जो कि पूछा गया है कि which of the following method will not be use for forecasting of population of city. मतलब कि ये इन्वायरमेंट का क्वेश्चन है। इसमें यह पूछने की कोशिश की गई है कि जो हम लोग पॉपुलेशन को फोरकास्ट करते हैं उसके लिए हमारे पास जो मेथड हैं, आप सभी को पता है कौन-कौन से मेथड होते हैं। तो आपको एक पता होगा कि ज्योमेट्रिकल जो आपका ज्योमेट्रिकल, ज्योमेट्रिकल इंक्रीज मेथड होता है, फिर आपका जो है एक अर्थमेटिकल इंक्रीज मेथड होता है, फिर आपका जो है जो है इंक्रीमेंटल इंक्रीज मेथड होता है। तो ये मतलब पॉपुलेशन फोरकास्ट होता है, पॉपुलेशन फोरकास्ट मेथड के लिए मास्टर जोन होता है, फिर ग्राफिकल होता है, पर उसमें से एक स्टेटिकल कर ऐसे कुछ करके नाम दिया था कि वो आपका नहीं होता है। तो यही आपको चार नाम ऐसे दिए गए थे जिनमें से एक नाम जो था वो पॉपुलेशन के फोरकास्टिंग में यूज नहीं होता है। इसके लिए जो आपका है वही आपको आंसर, वही आपका जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। तो आप सभी को पता है भैया कि अर्थमेटिकल इंक्रीज मेथड जो आपके ओल्ड सिटी होते हैं वहाँ पे यूज किया जाता है, और जो न्यू यंगर डेवलपमेंट सिटी होती है आपके ज्योमेट्रिकल होता है, और इंक्रीमेंटल जो इंक्रीज मेथड होती है वो आपके किसी प्रकार के इसके लिए यूज कर सकते हैं। अगर हम <clears throat> बात करें जो आपका अर्थमेटिकल मेथड होता है उसमें अंदर जो आपका पी एन होता है वो आपका पी नॉट प्लस के एन एक्स बार करके होता है फार्मूला आपका, और ज्योमेट्रिकल में P N equal to P naught one plus R by hundred की पावर एन आपका देखने को मिलता है। तो इन दोनों के द्वारा हम लोग अपने पॉपुलेशन के फोरकास्ट को निकालते हैं। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका which survey line give the detail of offset, मतलब कि ऑफसेट के बारे में जो आपकी जो है detail of offset, which survey line give the detail of offset. तो ऑफसेट के बारे में जो, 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 जो आपको डिटेल देता है वो आपकी कौन सी लाइन होती है। तो यहाँ पे लोगों में थोड़ा कन्फ्यूजन था कि इसमें ऑप्शन टाई लाइन किए थे। तो टाई लाइन देखो, टाई लाइन क्या होता है, मान लो अगर आपकी ये पूरा सर्वे एरिया है, ठीक है, ये आपका पूरा सर्वे एरिया है, ठीक, और इस सर्वे एरिया के अंदर सबसे लंबी लाइन क्या आपकी होती है, आपकी बेस लाइन हो गई, ठीक है, और ये जो आपकी होती है मेन लाइन, इसको ए माने, बी माने, सी माने और ये डी माने, तो ये आपकी जो मेन लाइन हो गई यही कहीं ना कहीं आपकी चेन लाइन होती है। और इसके अंदर की जो भी चीज़ें हमको अगर पता करनी होती है कि ये कैसे क्या है, तो यहाँ पे आपकी जो है टाई लाइन का यूज़ किया जाता है। तो ये इंटीरियर जो और भी जहाँ पे जिस जिस ऑब्जेक्ट के पास हम लोग डायरेक्टली अपने मेन लाइन या चेन लाइन से नहीं पहुँच सकते हैं, तो वहाँ अंदर की जितनी भी नॉलेज होती है उसको प्राप्त करने के लिए हमको इस टाई लाइन का यूज़ किया जाता है। पर टाई लाइन यहाँ पे जो होगा इसका आंसर नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पूछा गया है कि ऑफसेट के बारे में। अगर आपने सर्वेइंग की होगी तो आप जैसे ही अपने काम को स्टार्ट करते हो, सपोज यहाँ पे एक कुआँ है, सपोज यहाँ पे कोई एक बिल्डिंग बनी है और इस बिल्डिंग से आ, बिल्डिंग यहाँ पे है कोई मान लो एक, ठीक है, ठीक, यहाँ पे कोई कॉलेज या स्कूल की बाउंड्री है ऐसे बनी है, और आपकी यहाँ से जो है सर्वे लाइन यहाँ से क्रॉस कर रही है। तो जब यहाँ सर्वे लाइन क्रॉस करेगी तो जितने भी आप मतलब मेजरमेंट होंगे अपने इसी लाइन में लेके जाओगे। पर जो ऑफसेट होता है, जो हम लोग ऑफसेट लेते हैं वो इसी सर्वे लाइन से इधर लेते हैं। मतलब अगर यहाँ पे कोई वेल है, कुआँ है, तो यहाँ दिखा देंगे भाई फला रेडियस का कुआँ है कि यहाँ पे है। फिर यहाँ से बिल्डिंग का दिखाएंगे तो ये चीज़ नाप लेंगे क्योंकि फ्रंट पहला एरिया कहाँ पे है, फिर लास्ट वाला कहाँ पे है, तो यहाँ पे से एक ऐसा बना के दिखा देंगे सर्वे अपने लाइन में कि हाँ यहाँ पे कोई बिल्डिंग है।
फिर यहाँ आगे से बढ़ेंगे, इसको मेजर कर लेंगे, इसको मेजर कर लेंगे और इसको नाप करके यहाँ ऐसे दिखा देंगे कि यहाँ पे कोई एक बिल्डिंग का भवन है। तो जितना भी ऑफसेट वगैरह होता है, ऑफसेट वगैरह होता है, वो आपको चेन लाइन से ही लिया जाता है। तो चेन लाइन से वो ऑफसेट की जानकारी ली जाती है। तो ये आपकी मेन चेन लाइन होती है, इसी से आपकी जानकारी ली जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका चेन लाइन, चेन लाइन जो आपका आपका राइट आंसर रहने वाला है। ऑप्शन नंबर बीस का जो हो जाएगा आपका राइट आंसर रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है आपका सॉइल मैकेनिक्स का क्वेश्चन है, जो कि जीरो एयर वाइड लाइन से संबंधित क्वेश्चन है। तो ये फार्मूला तो भैया जो जीरो एयर एयर वाइड लाइन होती है, जहाँ पे आपका अगर हम कहें कि आपका जो जीरो एयर वाइड लाइन है, जीरो एयर वाइड लाइन या इसी को हम लोग हंड्रेड परसेंट सेचुरेट लाइन कहते हैं, तो इसका तो एक हम फार्मूला जो निकल के आता है वो तो कोई इस तरीके से निकल के आता है कि gamma D equal to G omega W one minus N A upon one plus K W into G S होता है, यहाँ पे जी एस है, ठीक। तो अब यहाँ पे जब जीरो परसेंट एयर लाइन होती है तो ये आपका एन ए का मान जीरो हो जाता है। तो यहाँ से जो निकल के वैल्यू आती है आपकी वो ये निकल के आती है कि G S omega W divide by one plus W into G S. अब इस जी एस से हम लोग ऊपर और नीचे भाग देंगे तो ऊपर बचेगा गामा डब्लू, नीचे हो जाएगा one by G S plus W into G S divide by G S, ये कट जाएगा। तो यहाँ से जो गामा डी का मान निकल के आता है, गामा डी का मान जो निकल के आता है वो आपका होता है गामा डब्लू प्लस के W one by G S. तो यही आपको जो है फार्मूले में पूछा भी गया था कि जो गामा डी के मान होगा वो कितना होता है। तो आप देख लीजिएगा, यहाँ पे वन प्लस ई आ गया तो ये नहीं होगा, <clears throat> ये वाला तो नहीं होगा, यहाँ पे जी भी आ गया नहीं नहीं होगा, यहाँ पे ई आ गया नहीं होगा। तो ये यही आपका फार्मूला बचता है कि ओमेगा डब्लू प्लस के डब्लू प्लस आपके वन बाई जी एस। तो ये आपका फार्मूला जीरो एयर लाइन वाले फार्मूले से ही आता है, इसी वाले फार्मूले से आपको ये फार्मूला देखने को मिलता है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना होगा और इस क्वेश्चन को आपको गलत करके नहीं आना है, ठीक है। थोड़ा बहुत फार्मूला घुमा, मतलब घुमा क्या दिया है, उसी फार्मूले को थोड़ा सॉल्व करके पूछ लिया अंदर चीज़ें। <clears throat> The pressure which is measuring by using instrumentation considering the atmospheric pressure as datum. <clears throat> मतलब जो भी आपको कह रहा है कि the pressure which is measured by using instrumentation, मतलब उस प्रेशर को जो कि मेजर किया जाता है इंस्ट्रूमेंट की सहायता से, और considering the atmospheric pressure as datum, मतलब डेटम के रूप में आपके एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नापा जाता है, इस टर्म एज क्या कहते हैं। तो सबसे पहले थोड़ा समझ लेते हैं कि आपका तो एक आपका होता है ये नीचे जिसको हम लोग कहते हैं zero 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 absolute pressure, क्या कहते हैं, जीरो एब्सोल्यूट प्रेशर कहते हैं। थोड़ा और ऊपर बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपका आता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर का लेवल। तो अगर हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर से जैसे ही अगर हम लोग एटमॉस्फेरिक प्रेशर जैसे अगर ऊपर की ओर जाते हैं, ऊपर की ओर जैसे हम लोग जाते हैं तो ये प्रेशर जो आपका होता है ये आपको जो है गेज के प्रेशर में आता है, गेज प्रेशर में आता है। और नीचे की ओर जाएंगे तो क्या हो जाएगा हमारा वैक्यूम प्रेशर आपको देखने को मिलता है। और इसके रिस्पेक्ट में जब आपको नापेंगे तो ये आपका होता है पी एब्सोल्यूट प्रेशर। क्या होता है, पी एब्सोल्यूट प्रेशर आपका होता है। मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर को यहाँ तक का हमारा क्या है, पी एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। अगर पी एटमॉस्फेरिक प्रेशर में गेज प्रेशर को जोड़ दें तो वही आपका जो ये फार्मूला बन के निकल के आता है कि P absolute is equal to P atmospheric pressure plus के पी गेज प्रेशर। तो ये जो आपका निकल के आता है यही आपका भैया क्या होता है, यही आपका एब्सोल्यूट प्रेशर का फार्मूला होता है। पर क्वेश्चन में तो ये पूछा गया है कि जब हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर के रेस्पेक्ट में, अगर हम लोग एटमॉस्फेरिक प्रेशर के रेस्पेक्ट में अगर हम लोग कोई चीज़ मेजर करते हैं तो अगर इसके रेस्पेक्ट में अगर कोई चीज़ मेजर करते हैं ऊपर की ओर तो वही हमारा गेज प्रेशर ही होता है। अच्छा, आप लोग अपनी साइकिल में या अपनी बाइक में या अपने फोर व्हीलर में हवा तो भराई होगी, बिल्कुल भराई है। तो जब वहाँ आप गए होगे तो उसके पास एक ऐसे करके इसमें डायल बना होता है और ऐसे करके एक ऐसे इसमें तार लगा होता है और उसको आपके गाड़ी के जो पहिए होते हैं उसमें जो लगी होती है कैप उसमें लगा देता है। फिर इसकी जो गाड़ी की हवा होती है इसमें जाती है और यहाँ पे सुई को पैंतीस चालीस पैंतीस चालीस पे दिखाती है। अगर पैंतीस से कम होती है तो कहता है भाई इसमें हवा डालना पड़ेगा, हवा उसमें डाल देता है। तो ये जो इंस्ट्रूमेंट है, ये जो इंस्ट्रूमेंट है वो भी आपका इसी एटमॉस्फेरिक प्रेशर के रिस्पेक्ट में ही नापता है। और ये कभी आप कभी देखना तो उसमें लिखा रहता है P S I pound pound per square inch उसमें लिखा रहता है। कभी आप देखना तो ध्यान से देख लेना एक बार कि उसमें पाउंड पर स्क्वायर इंच लिखा रहता है, जो कि प्रेशर को नापता है किसके रेस्पेक्ट में, इसी एटमॉस्फेरिक प्रेशर के रेस्पेक्ट में नापता है, क्योंकि आपकी गाड़ी भी वातावरण इन्वायरमेंट में मौजूद है और ये इंस्ट्रूमेंट भी उसी में मौजूद है। तो इसके ऊपर जो प्रेशर लग रहा होता है वो ऑलरेडी इतना पेटीएम लग रहा होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, उसके ऊपर अंदर उसमें जो हवा भरी होती है वही आपको नाप के दिखाता है कि हवा कितनी कम है, हवा कितनी ज़्यादा है। तो ये इस बात को आप समझ गए होंगे कि जब भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर के रिस्पेक्ट में कोई प्रेशर नापा जाता है तो आपका क्या होता है, गेज प्रेशर होता है। इसका ऑप्शन जो ए होगा वो आपका राइट आंसर रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन आपका है, अगला क्वेश्चन जो आपका है वो भी आपका सर्वेइंग का क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया the magnetic bearing of the sun at place at noon of southern hemisphere एक सौ अस्सी degree, magnetic declination at that place is क्या होगा।
क्वेश्चन में दे रखा है आपका कि साउथर्न हेमिस्फीयर में आपका जो मैग्नेटिक बेयरिंग है वो आपका 180 डिग्री है। तो अगर मैग्नेटिक बेयरिंग अगर आपका 180 डिग्री है तो आपको पता है कि ट्रू बेयरिंग हमेशा भी ये भी 180 डिग्री पे ही रहती है। तो ट्रू बेयरिंग इक्वल टू क्या होता है, मैग्नेटिक बेयरिंग प्लस माइनस के डेक्लिनेशन। तो ट्रू बेयरिंग भी अगर 180 है और मैग्नेटिक बेयरिंग भी अगर 180 है तो डेक्लिनेशन इक्वल टू कितना हो जाएगा, 180 से जीरो हो जाएगा। तो कोई भी डेक्लिनेशन नहीं होगा। मतलब समझने की कोशिश करिएगा कि जैसे ही आपका हम लोग ये बनाते हैं डायग्राम, चतुर्थांश बनाते हैं, कोऑर्डिनेट बनाते हैं, तो यहाँ पे आपका क्या होता है, मैग्नेटिक मेरिडियन होता है, और ये भी आपका क्या होता है, यहीं पे आपका जो है ट्रू मेरिडियन होता है। तो जो भी एंगल हम लोग नापते हैं ट्रू मेरिडियन से, तो उसको हम लोग क्या नाम देते हैं, मैग्नेटिक बेयरिंग, ट्रू बेयरिंग कहते हैं। और मैग्नेटिक मेरिडियन से जो हम लोग नाप के अपना एंगल दिखाते हैं वही आपका हमारा जो होता है वो भी हमारा क्या होता है, मैग्नेटिक बेयरिंग होता है। अगर ट्रू बेयरिंग और मैग्नेटिक बेयरिंग में कोई भी डिफरेंस नहीं है, मतलब कि जितना वो है उतना वो भी है, तो मतलब सेम अगर एंगल दिखा रहा है तो वहाँ पे कोई भी डिक्लिनेशन नहीं होता है, तो वहाँ पे डिक्लिनेशन कितना जीरो हो जाता है। डिक्लिनेशन को पता है ना कि ट्रू बेयरिंग और मैग्नेटिक बेयरिंग का एक दूसरे के साथ नॉर्थ साइड में ना रहना ही आपका जो होता है डिक्लिनेशन कहलाता है। डिक्लिनेशन आपका डायर्नल भी होता है, एनुअल भी होता है, सेकुलर भी होता है, विभिन्न प्रकार के चीज़ों से वो अपना डिफ्रेंशिएट बदलता रहता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कोई डिक्लिनेशन आपका नहीं है। तो ऑप्शन नंबर बीस का हो जाएगा आपका राइट आंसर। अब एक क्वेश्चन है, R L of point B का सीलिंग का और फोर साइड रीडिंग बी पे ली गई है दो, बैक साइड रीडिंग ए पे ली गई तीन, आर एल ऑफ ए निकालना है। देखो सीलिंग में क्या होता है कि आपने इस कंसेप्ट को समझना है कि यहाँ पे आपकी जो होती छत होती है, छत का आर एल हमको दे रखा है कि R L of B hundred है, और यहाँ पे आपकी फर्श है, फ्लोर कह लो, यहाँ पे आपका इंस्ट्रूमेंट ऐसे ही ये रखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे आपने एक बार स्टाफ रखा और एक बार आपने स्टाफ यहाँ रखा, ठीक है। तो अब इस स्टाफ की रीडिंग से जो है आप लोग जो है इस स्टाफ की रीडिंग से आप लोग एक रीडिंग ये पढ़ते हो, फिर एक रीडिंग इसके ऊपर भी आप लोग रीड करते हो, यहाँ पे रीड करते हो, एक यहाँ रीड करते हो। और आर एल ऑफ हमको यहाँ पर पहुँचना है, तो ठीक है, और आर एल ऑफ ए हमको यहाँ का निकालना है, आर एल ऑफ ए हमको यहाँ का निकालना है, और यहाँ का आर एल हमको बी कितना, क्वेश्चन पढ़ लो, क्वेश्चन में पढ़ लो, R L of point B which is on the ceiling is 105 metre and the foresight reading at B इतना, if the back side reading at three the flow what is the R L of A. इसे हमको आर एल ऑफ ए को ही हमको निकालना है, ठीक है। इस आर एल को हमको निकाल के बताना है कि कितना होगा।
और यहाँ का जो रिड्यूस लेवल है वो कितना है, 105 है, ठीक है। हमको यहाँ का आर एल हमको निकाल के बताना है, R L of point A का। तो आपको पता है कि अगर हम 105 यहाँ तक पहुँचे हैं तो ये सारी वैल्यू ही तो जोड़ के वहाँ पे पहुँचे होंगे ना, यहाँ से लेकर के, मतलब कि आर एल ऑफ ए की अगर हम लोग बात करें कि आर एल ऑफ ए जो प्राप्त होगा वो कैसे प्राप्त होगा, यहाँ का बेंचमार्क, यहाँ का बेंचमार्क प्लस यहाँ की जो ये रीडिंग है ये भी जुड़ जाएगी, और ये जो फॉरसाइट रीडिंग होती होती तो निगेटिव में है, घट जाती है, पर अब इस सीलिंग वाले केस में क्या होता है ये भी जुड़ जाती है, क्योंकि आप खुद देखो अगर यहाँ पहुँचना है तो इस रीडिंग को भी हमको ऐड करना पड़ेगा, तो फॉरसाइट वाली रीडिंग भी हमारी जुड़ जाती है, तब जा करके हमको आर एल ऑफ बी प्राप्त होता है। पर इस केस में क्या है कि आर एल ऑफ बी हमको दे रखा है 105 पहले से, तो यहाँ पे 105 पहुँच चुका है, तो इस वैल्यू में ये सारी वैल्यू जुड़ी होंगी ना, तो ये 2 मीटर ये 3 मीटर, अगर इसको दोनों को हम घटा देंगे तो यहाँ से जो 100 आएगा वो आर एल ऑफ इसका ए आ जाएगा, क्योंकि अगर इसका 100 आर एल इसका एक आर अगर 100 रहा होगा तभी तो ये दो वैल्यू ये तीन वैल्यू जुड़ने के बाद 105 हुआ होगा ना, तब जाकर ये वैल्यू हमको प्राप्त होगी। तो बस यही आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो फॉरसाइट रीडिंग होती है हम लोग क्या करते हैं इसको भी घटा देते हैं अपने आर एल से। तो इस वाली वैल्यू को हमको घटाना नहीं होता, क्योंकि यहाँ की जो फॉरसाइट रीडिंग है वो कहीं ना कहीं आपकी निगेटिव तो होती है, पर वो जो है इस केस में सीलिंग वाले केस में क्या होती है एड ऑन हो जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका 100 आता है, 100 यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका है जो कि, अ, the theoretical detention time for a continuous flow settling tank in drinking water will be क्या होगा। तो आपको पता है कि डिटेंशन टाइम डी टी क्या होता है, आपका वॉल्यूम बाई के होता है, मतलब कैपेसिटी ऑफ फ्लो और rate of flow of water. Option B इसका हो जाएगा आपका right answer. Sand dunes are predominantly किससे बनती है, तो आप सभी को पता है भैया जो सैंड ड्यून होती हैं वो आपकी एओलियन सॉइल होती हैं। क्या होती हैं, एओलियन सॉइल, एओलियन सॉइल आपकी होती है जो कि आपके सैंड ड्यून्स से आपकी बनती है एओलियन सॉइल। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या कहता है, अगला क्वेश्चन है density of the liquid during most ordinary condition of temperature where the density of the gas. तो आपको पता है भैया जो लिक्विड की डेंसिटी होती है तो वो तो हमारी कांस्टेंट रहती है, पर जो, अ, गैस की होती है वो आपकी चेंज हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका हो जाएगा right answer. Soil in which rate of rock decomposition is greater than rate of erosion transportation is best known as, मतलब वो कौन सी ऐसी सॉइल होती है जहाँ पर रेट ऑफ डिकम्पोजिशन ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू आपका इरोजन के, तो वो आपकी होती है भैया रेजिडुअल सॉइल, क्योंकि रेजिडुअल सॉइल जहाँ पे फॉर्मेशन होती है वहीं पे उसे जम जाती है, तो मतलब डिकम्पोजिशन उसका ज़्यादा है ग्रेटर देन और रेट ऑफ इरोजन। तो ऑप्शन नंबर सी इसका हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है which are the following option of the relation between fore bearing and back bearing. आप सभी को बता दिया जो फॉर बियरिंग होता है बैक बियरिंग का जो डिफरेंस होता है back bearing equal to fore bearing plus minus एक सौ अस्सी का ये डिफरेंस होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आपका है कि a close traverse A B C D, A B C D running in anti clockwise direction, मतलब कोई एक क्लोज ट्रेवर्स है और जो कि रनिंग कर रहा है एंटी क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज मतलब क्या होगा कि मतलब ए यहाँ बनेगा तो बी एंगल यहाँ बनेगा, सी एंगल ऐसे बनेगा और डी एंगल ऐसे बनेगा और ए एंगल ऐसे, मतलब कि एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है, ऐसे मूव कर रहा है। If the fore bearing of line A B एक सौ बीस and that of line B C पचपन, then the include angle B आपको निकालना है ए बी और बी सी के बीच में। मतलब इसको देख लेते हैं कैसे होता है इस क्वेश्चन में। तो आपको एक ऐसे अपना बनाना पड़ेगा यहाँ से कोऑर्डिनेट कि ए का एंगल जो है 120, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन बनाना है तो एंटी 90 तो ये हो गया 90 एंगल, 30 यहीं पे आएगा कहीं, मतलब ये पूरा एंगल 120 का आपका ऐसे हो जाएगा, 120 एंगल, यहाँ पे आपका आ जाएगा बी। अब बी पे आ गए तो बी पे कह रहा है कि बी पे जो एंगल आपका है, बी वाला एंगल कितना है आपका, कह रहा है बी से 55 डिग्री बना रहा है। तो जब 55 डिग्री यहाँ से बनाएगा, 55 डिग्री जब ये आपका बनाएगा तो इस तरीके से बनेगा 55 डिग्री, ये आपका 90 है, यहाँ से 55 ऐसे बना देगा तो ये आपका हो जाएगा 55 डिग्री और यहाँ पर आपका सी एंगल हो जाएगा। तो अब एंगल में जो क्वेश्चन में पूछा गया है किसका मान, तो ये मान ये वाला पूछा गया, ये टोटल कितना होगा अंदर का बी का मान होगा। तो यहाँ पे क्या है आपका, चाहे तो आप फार्मूला, फार्मूला का यूज कर लो, चाहे आप फार्मूला का यूज ना करो तो डायरेक्ट ऐसे देख लो ज्योमेट्रिकल से कि हाँ किस तरीके से क्वेश्चन आपका लगता है। देखो ये लाइन जो ए से बी तक आ रही है, ए से बी तक आपकी आ रही है, इस लाइन को ऐसे आगे बढ़ा दो, तो आप बढ़ा दोगे तो यही लाइन जो यहाँ ए पे एंगल 120 डिग्री बना रही थी, अब ये लाइन आगे आने के बाद, आगे आने के बाद यहाँ पे जो एंगल का फॉर्मेशन होगा इस वाले पॉइंट से यहाँ से 120 का ही होगा, 120 का होगा, यही एंगल तो बन रहा है, 120 होगा। अब बचा क्या ये वाला भाग, तो आपको पता है कि एक सरल रेखा के ऊपर कितना डिग्री कोण बनता है, अस-, 180 डिग्री कोण बनता है। अगर ये पूरा इधर का 120 है तो इधर कितना बचा, 160 ही बचेगा। अब अगर ये 60 आ गया, इधर का 55 बन रहा था, तो 60 और 55 को जोड़ दो, कितना हो गया, पाँच एक सौ पंद्रह। तो 115 डिग्री क्या हो गया, एंगल बी का मान हो गया, 115 डिग्री एंगल बी का मान हो गया। आप ऑप्शन देखोगे तो 115 डिग्री आपका आ भी रहा है, 115 डिग्री आपका आ रहा है। पर अभी बहुत से लोगों को थोड़ा इसमें ये होगा, भैया आप कैसे इतनी जल्दी कर दिए, भाई इतनी जल्दी ही क्वेश्चन ये होता है। अगर आप इसमें फार्मूला लगाओगे तो यहाँ पे फार्मूला दो प्रकार से बनेगा। एक तो देखना पड़ेगा कि, कि ट्रेवर्स कैसे बन रहा है, तो आप देखोगे कि ये जो ट्रेवर्स आपका फॉर्मेशन हो रहा है ट्रेवर्स का, वो आपका एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन कैसे है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन मतलब घड़ी की फिर जैसे हम ए बी सी डी ऐसे बन, डी यहाँ बनेगा, फिर ए यहाँ ऐसे आके मिल जाएगा। तो जब भी आपका anti clockwise, anti clockwise direction में एंगल कोण बन रहा हो, मतलब ट्रेवर्स आपका एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बन रहा हो, तो याद रखना क्या, और केवल और केवल और केवल लाइन की फोरबियरिंग दी गई हो, केवल और केवल लाइन की फोरबियरिंग दी गई हो, तो याद रखना क्या ए F B, A F B, A F B याद रखना, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में केवल एफ बी अगर दी गई हो तो याद रखना A F B, A F B बहुत चलाते हो। तो देखो अब ए एफ बी का मतलब क्या हो गया, ए का मतलब हो गया कि इंक्लूडेड एंगल आपका जो होगा, एंगल का मान हो गया बराबर जो आपका एफ बी का मतलब क्या हो गया, अगर केवल केवल फॉरविंग दी गई हो तब मैं बता रहा हूँ, और फॉरविंग दी गई हो तब क्या होगा, एफ का मतलब यहाँ पे होगा कि fore bearing, fore bearing of forward line, मतलब कि जो आगे की ओर लाइन है जहाँ हमको एंगल निकालना है, fore bearing of forward line minus के फॉर बियरिंग ही, बी का मतलब क्या हो गया fore bearing of back line, क्योंकि हमको पता है कि यहाँ पे हमको ओनली ओनली फॉर बियरिंग दी गई है, बैक बियरिंग हमको दी ही नहीं गई है। तो fore bearing of forward line और फॉर बियरिंग ऑफ आपकी बैक, बैक, बैकवर्ड लाइन। तो अब एंगल कहाँ निकालना था हमको, अब आ जाओ एंगल के पास में, एंगल हमको यहाँ का निकालना था, और हाँ साथ ही साथ याद रखना यहाँ पे साथ ही साथ क्या लगेगा, अगर केवल एक ही बियरिंग दी गई होगी तो प्लस माइनस एक सौ अस्सी होगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। तो अब क्वेश्चन के पास आओ, क्वेश्चन आपका यही था ना, हमको एंगल भी निकालना था। हाँ भाई बिल्कुल एंगल भी हमको निकालना था। जब हमको एंगल भी यहाँ पे निकालना था तो हमने ये देखा कि यहाँ एंगल बी पे fore bearing of forward line, मतलब कि आगे की लाइन बी सी लाइन गई है, तो बी सी का एंगल कितना है, पचपन डिग्री है, minus fore bearing of far backward line, तो फार बियरिंग में आपकी ए बी लाइन है, इसकी जो फार बियरिंग एक सौ बीस है तो माइनस एक सौ बीस प्लस माइनस एक सौ अस्सी। अब यहाँ जब घटाओगे पचपन में से एक सौ बीस तो कितना आ जाएगा, पैंसठ आ जाएगा, वो भी माइनस का पैंसठ आ जाएगा। अगर माइनस का पैंसठ आएगा तो ये प्लस माइनस में से क्या आएगा, प्लस एक सौ अस्सी आएगा, और प्लस एक सौ अस्सी में से जब एक सौ पैंसठ घटेगा तो एक सौ पंद्रह आ जाएगा। देखो एक सौ पंद्रह तब भी आ रहा था, एक सौ पंद्रह अब भी आ रहा है। तो आप चाहे तो फार्मूले से कर लो, <coughs> और अगर आपको ये कैलकुलेशन आती है कि हाँ एंगल कितना है, थोड़ा बहुत आपको बीजगणित रेखागणित आपको आ-, आती है, तो आप इस तरीके से क्वेश्चन को बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, सेम आंसर आपका वैसे भी <coughs> आने वाला है। तो भैया ये आपका जो है बीस क्वेश्चन तक आपके कोई क्वेश्चन सोल्यूशन हो गया है। आगे भी आपका जो है क्वेश्चन है, अ, आगे आपका जो क्वेश्चन है कि for a normally consolidated coarse grain soil the effective angle of internal friction as thirty degree, coefficient of lateral earth pressure कितना होगा। For normally, normally consolidated coarse grain soil the effective angle of internal friction was obtain thirty degree, its coefficient of lateral earth pressure at rest K naught. जैसे आपने पढ़ा होगा कि अर्थ प्रेशर एट नॉट में के नॉट क्या होता है, वन माइनस साइन फाई होता है। अगर फाई का मान थर्टी डिग्री है हो जाएगा वन माइनस साइन तीस अंश, और साइन तीस अंश में कितना होता है, एक बटा दो होता है। तो वन माइनस एक बटा दो, तो मतलब कि एक बटा दो बराबर कितना हो जाएगा, पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे जो है पॉइंट फाइव का ऑप्शन है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगर यही आपका पूछा गया होता के एक्टिव, तो वो होता क्या, one minus sine phi divide by one plus K sine phi. अगर यहाँ पे के पी होता तो one plus K sine phi divide by one minus K sine phi आपका होता। तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना होगा। अगला क्वेश्चन है the phenomena of bulking of sand would be most pronounced by. तो आपको बता दूं कि बल्किंग ऑफ सैंड जो होती है वो उसमें क्या होता है कि जो भी आपके सैंड के पार्टिकल होते हैं उनके चारों तरफ जो है वाटर की एक लेयर बन जाती है ड्यू टू कैपिलरी एक्शन के कारण से। और वो कैपिलरी एक्शन की वजह से क्या होता है कि आपका सीमेंट फूला हुआ दिखाई पड़ता है, सॉरी सैंड आपका फूला हुआ दिखाई पड़ता है। अगर जैसे ही पाँच से छः परसेंट वाटर कंटेंट पर ये कम से कम बीस से तीस परसेंट हो जाता है इसका बल्किंग ऑफ सैंड। तो इस बात को ध्यान रखना कि जो बल्किंग ऑफ सैंड होती है कि सीमेंट में फूला हुआ जो आपकी सैंड होती है वो फूली हुई दिखाई देती है। उसके साथ ही साथ ये जो प्रोसेस होती है वो ड्यू टू कैपिलरी एक्शन होती है, कैपिलरी एक्शन आपकी होती है। और आपको पता है कि एच इज इक्वल टू क्या होता है, four sigma cos theta rho g D. H is inversely proportional to dia. जैसे जैसे आपका डाया बढ़ेगा वैसे कैपिलरी एक्शन की और क्रिया घटती जाएगी, ठीक है। तो आप अगर बात करें कोर्स सैंड, फिर बात करें मीडियम सैंड, फिर आपके फाइन सैंड, तो जितना अधिक पार्टिकल छोटा होता जाएगा, डाया उसका छोटा छोटा होता जाएगा, उसमें कैपिलरी एक्शन उतनी और तेज़ी से होगी, तो मतलब उसमें बल्किंग ऑफ सैंड ज़्यादा होगा। तो यही आपको देखने को मिलता है कि जो आपकी फाइन सैंड होती है as compare to coarse sand, fine sand में बल्किंग ऑफ हमको जो प्रोसेस होती है फिनोमिना वो ज़्यादा देखने को मिलती है। तो इसी प्रकार से इस क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि बल्किंग ऑफ सैंड जो आपकी होती है वो आपकी फाइन सैंड में क्या होती है, ज़्यादा होती है, मोस्ट अप्रोप्रिएट होती है, मोस्ट आप कह सकते हो, कुछ भी आप कह सकते हो कि हाँ सबसे ज़्यादा यहाँ देखने को मिलती है, तो फाइन सैंड इसका हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है ट्रू बियरिंग ऑफ लाइन दे रखा है and the magnetic declination at the place of observation east में दे रखा है, data of the magnetic bearing आपको निकालना ऑन the line, of the line कितनी होगी। तो आपको मैं बता दूं कि जो आपका इस तरीके से होता है ये आपका ईस्ट होता है। जब भी आपका डिक्लिनेशन ईस्ट की तरफ होगा तो वो आपका पॉजिटिव लिया जाएगा, और जब भी डिक्लिनेशन आपका वेस्ट में होगा तो वो आपको निगेटिव लिया जाएगा। तो इस क्वेश्चन में आपको ट्रू बेयरिंग दे रखा है कितना, अड़तीस डिग्री पच्चीस मिनट पचास सेकंड आपको दे रखा है। फिर आपको मैग्नेटिक डिक्लिनेशन की वैल्यू कितनी दे रखी है, मैग्नेटिक डिक्लिनेशन की जो वैल्यू आपको दे रखी है वो आपको दे रखा है तीन डिग्री जीरो जीरो मिनट पचास सेकंड दे रखा है ईस्ट में। निकालना क्या है आपको, मैग्नेटिक बियरिंग का मान निकालना है। तो आपको ये फार्मूला तो पता ही होगा कि जो हम लोग लगाते हैं यहाँ पे कि true bearing is equal to magnetic bearing plus minus के डिक्लिनेशन। तो आपको ट्रू बियरिंग कितना दिया है आपको, अड़तीस डिग्री पच्चीस मिनट पचास सेकंड। तो अड़तीस डिग्री पच्चीस मिनट पचास सेकंड बराबर मैग्नेटिक बियरिंग हमको निकालना ही है प्लस माइनस। अब देखो ये जो प्लस माइनस है अगर आपका डेक्लिनेशन ईस्ट की तरफ होगा, ईस्ट में अगर होगा, ईस्ट में तो ये प्लस हो जाएगा, अगर वेस्ट में होगा निगेटिव। तो यहाँ पे देखो कहाँ दिया है, ईस्ट में दिया है, तो ईस्ट में दिया है तो क्या हो जाएगा, प्लस वैल्यू ली जाएगी। क्या ली जाएगी आपकी, प्लस वैल्यू आपकी यहाँ से ली जाएगी। तो यहाँ हम लोग लिखेंगे क्या, प्लस में कितना, तीन डिग्री, तीन डिग्री जीरो मिनट पचास सेकंड यहाँ पे लिखेंगे। अब जब ये इधर आएगा तो घट जाएगा इससे, तो घटेगा तीन डिग्री जीरो मिनट पचास सेकंड जब घटेगा तो जाएगा पैंतीस डिग्री पच्चीस मिनट और जीरो जीरो सेकंड। तो ये आपकी मैग्नेटिक बेरिंग निकल के आएगी। ऑप्शन देख लो आप, ऑप्शन में ये आपका मैच करेगा इस वाले ऑप्शन में कि पैंतीस डिग्री पच्चीस मिनट जीरो जीरो सेकंड। कुछ नहीं करना होता, बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है। इस प्रकार क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाए तो आपको छोड़ना नहीं होता है भाई साहब। तो ये भी आपका क्वेश्चन आपका आ, आया था एग्जाम में। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है hard board is an example of. जो हार्ड बोर्ड होता है वो किसका एग्जाम्पल आपका होता है? तो भैया जो हार्ड बोर्ड होता है वो आपका फाइबर बोर्ड का एग्जाम्पल होता है। इस बात को ध्यान रखना, फाइबर बोर्ड का एग्जाम्पल होता है। इस क्वेश्चन का जो आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है भैया, अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, एक ही चीज, एक ही क्वेश्चन बहुत सारी चीज़ जानकारी पूछ ली गई है। इसमें पूछा गया है, सबसे पहली बात तो पूछा गया है कोफिशिएंट ऑफ सीडी की वैल्यू पूछी गई है। किस केस में, आपका माउथ पीस के केस में। आपको पता है कि जैसे आपका कोई ये आपका होता है तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा इस पाइप की लंबाई ऐसे थोड़ा बढ़ा देते हैं, मतलब L greater than two D हो जब भी हो जाता है या डी हो जाता है तो यहाँ पे माउथ पीस से कहा जाता है। अब एक पूछा गया एक्सटर्नल माउथ पीस के केस में, इंटरनल माउथ पीस के केस में, फिर आपका एक पूछा गया है रनिंग फुल में, फिर आपका internal mouth piece running free में पूछा गया है, and the convergent and divergent mouth piece में होता है। तो ये सारी वैल्यू आपको ध्यान रखना है ऐसे लाइन से कि जब भी कहेगा एक्सटर्नल में तो आपको पॉइंट फाइव एट देखने को मिलेगा, इंटरनल में कहेगा तो पॉइंट सेवन जीरो देखने को मिलेगा, फिर कहेगा आपका जो है इंटरनल तो रनिंग फुल में कहेगा तो पॉइंट आपका फाइव जीरो देखने को मिलेगा और आपका रनिंग फ्री एक देखने को मिलेगा। तो ये आपका ऑप्शन नंबर चार में मिल रहा था। इस प्रकार के क्वेश्चन को वैल्यू थी, सारी वैल्यूज आपको पता होनी चाहिए तभी आप क्वेश्चन को कर सकते थे। तो ये एक प्रकार का समझ लीजिए कि अच्छा क्वेश्चन था, अगर आपको पता होगा तभी आप कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन आपका था the classification of the system of sanitation which does not come under water carrier system will be. आप सभी को पता है जब भी हम लोग सैनिटेशन की व्यवस्था करते हैं तो वहाँ पे आपको एक आपका देखने को मिलता है कंबाइंड, फिर आपका सेपरेट, फिर आपका जो है इस प्रकार से तो वहाँ पे देखने को मिलता है। पर आपका कोई कंजर्वेंसी कोई सिस्टम नहीं होता। तो यहाँ पे जो दिखा है ये कंजर्वेंसी सिस्टम, तो यहाँ पे आपका कोई ऑप्शन ऐसा कुछ नहीं होता, पार्सल भी होता है, कंबाइंड भी होता है, सेपरेटेड भी होता है, पर आपका कंजर्वेंसी सिस्टम करके कोई भी सैनिटेशन की मेथड नहीं होती। इस बात को आपको ध्यान रखना है। Direct method of contouring is preferred क्यों भैया, फॉर स्मॉल वर्क के लिए जहाँ पे लार्ज एरिया रिक्वायर्ड हो तो वहाँ पे आपका जो है प्रकार का कंटूरिंग किया जाता है, डायरेक्ट मेथड वाला कंटूरिंग। फिर which are the following statement regarding the kiln of the seasoning of timber is correct. तो यहाँ पे जो है जो हम लोग सीजनिंग की प्रोसेस करते हैं, आप सभी को पता है कि सीजनिंग के प्रोसेस द्वारा टिम्बर को हम लोग ड्यूरेबल बनाते हैं। तो वहाँ पे जो किल्न सीजनिंग के बारे में एक कथन दिया गया था, वो कथन आपका जो है गलत है। तो वो, वो कथन जो था, वो कथन ये था कि किल्न सीजनिंग के द्वारा जब भी हम किसी टिम्बर की सीजनिंग करके रख लेते हैं तो उसके अंदर इंसेक्ट और फंजाई होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ये बात बिल्कुल गलत थी। तो ये आपका आंसर हो जाएगा करेक्ट, गलत आंसर आपका यही राइट तो ही होगा, पर गलत बात ये लिखी हुई थी, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका जो था, जो था यहाँ पे जो है टिम्बर का क्वेश्चन यहाँ पे था। फिर अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भी आपका एक क्वेश्चन था क्वांटिटी इक्वेशन से आपको देखना था यहाँ पे कि क्वांटिटी इक्वेशन वाला क्वेश्चन कौन सा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, इसमें कह रहा है कि द, इसमें कह रहा है कि the diameter of pipe at section one and two is दस सेंटीमीटर पंद्रह सेंटीमीटर। मतलब पहले इसका जो डाया था वो दस सेंटीमीटर है, उसके बाद इसका डाया बढ़ गया है, बढ़ के कितना हो गया आपका पंद्रह सेंटीमीटर हो गया है। Section two two section one one, तो यहाँ पे डाया कितना आपका है पंद्रह सेंटीमीटर का डाया है और यहाँ पे आपका दस सेंटीमीटर का डाया है। और velocity at point A one V one पे आपको दे रखा है पाँच मीटर पर सेकंड, यहाँ वेलोसिटी आपको दे रखी है, यहाँ की हमको वेलोसिटी भी नहीं दे रखी है। पूछा क्या है कि what is the discharge through the pipe of the velocity of water. तो डिस्चार्ज निकालना है तो आपको पता है डिस्चार्ज क्यू इक्वल टू क्या होगा यहाँ पे, इस केस में ए वन we one जो आपका होगा, ए वन we one जो आपका होगा वो बराबर हो जाएगा ए टू we to के आपके यहाँ पे बराबर होगा। पर अब यहाँ पे क्वांटिटी हमने लगा दी ए वन, अब हमको इससे नहीं मतलब we to, बहुत से लोग इसमें परेशान थे भाई we to तो दिया नहीं कैसा, we to हमको नहीं निकालने की जरूरत है, हमको we to की आवश्यकता ही नहीं है। हमको क्या निकालना है A one V one, A one क्या हो जाएगा pi by four, A one हो जाएगा आपका A one A one A one V one निकालना था तो pi by four into D one का square into velocity V one निकालना, तो ये आपका क्यू वन के बराबर हो जाएगा, क्यू के बराबर हो जाएगा। तो पाई का मान रखो तीन दशमलव एक चार बटे चार, डाया कितना है, डाया आपका दस सेंटीमीटर में है, लेकिन जितनी सारी वैल्यूज आपको आंसर दी गई हैं वो सारी आपको जो है वैल्यू दी गई है किसमें, वो सारी आपको जो वैल्यू भैया दी गई है वो सारी के सारी आपको जो है मीटर क्यूब पर सेकंड में दी गई। जैसे ये आपका ऑप्शन है पहला zero point zero three nine two seven metre cube per second है, फिर आपका zero point zero one two eight nine metre cube per second है, तो ये है, ये वाला ऑप्शन है zero point one seven six seven है मीटर क्यूब पर सेकंड। तो ऐसे मतलब सारी मीटर क्यूब पर सेकंड में दे रखी है। तो हमारा दायित्व बनता है कि हम जो भी डाया का मान रखें वो हम लोग मीटर में रखें। डाया कितना आपको दे रखा है, आप देखोगे डाया आपको जो दे रखा है यहाँ पे सेंटीमीटर में दे रखा है, तो मीटर में करेंगे तो पॉइंट वन हो जाएगा और पॉइंट वन का स्क्वायर करेंगे हो जाएगा जीरो पॉइंट पॉइंट वन का स्क्वायर अगर करेंगे हो जाएगा zero point zero point one का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा zero point zero one into velocity कितना है पाँच है। अब देखो अब इस दशमलव को हटाओगे तो यहाँ हो जाएगा हंड्रेड, इस दशमलव को हटाओगे तो यहाँ हो जाएगा हंड्रेड। अब चार से भाग करोगे, चार सत्ते अट्ठाईस, चार अट्ठे बत्तीस, इसको ना तीन दशमलव एक चार जो था इसको मान लो समथिंग नियर अबाउट तीन सौ बीस मान लो, कैलकुलेशन को इजी करने के लिए। अभी देखो चार अट्ठे बत्तीस तो हो गया आठ, तो ऊपर आ गया आठ, जब ऊपर आठ आ गया अस्सी आ गया चार अट्ठे बत्तीस करके, और यहाँ पे हो जाएगा आठ पंचालीस हो गया चार सौ इंटू टेन की पावर फोर हो जाएगा, टेन की पावर माइनस फोर हो जाएगा, तो ये दो दो कैंसिल हो जाएगा zero point zero four something metre cube per second ऐसी वैल्यू आएगी। तो हमने इसको बढ़ा के माना था, जब यहाँ बढ़ा के वैल्यू माना था तो वैल्यू और कम आएगी, तो इसी के नियर अबाउट जो वैल्यू आपकी होगी वही आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ जब देखोगे भैया, जब पहला ऑप्शन था वो zero point zero three nine two seven लगभग था, बाकी वन सेवन वन पॉइंट ऐसे करके है, तो आपको दिख ही रहा होगा भैया जो पहला ऑप्शन है ये आपका लगभग zero point zero three nine के पास, मतलब जीरो पॉइंट जीरो फोर के पास ही में है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हो जाएगा आपका राइट आंसर। अब देखो होता है क्या, एग्जाम में हम लोग इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं, पर देखो इसमें क्या है, आराम से तो हो गया, कोई दिक्कत नहीं, बस थोड़ा बहुत आपको ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस अगर रहेगी तभी आप एग्जाम में इसको टच करोगे, अदरवाइज आप देखते इसको छोड़ दोगे, देखते ही इस क्वेश्चन को आप छोड़ दोगे, इस बात को ध्यान में रखे रहना। अगला क्वेश्चन आपका है कि ईंट मृदा में कौन से ऐसे हानिकारक पदार्थ मृतिका को पूरी तरह से मिश्रित नहीं होने देते जो ईंट के स्वरूप को खराब कर देते हैं। तो आपको ध्यान रखना भैया कि जो पेबल ये आपके होते हैं, ककड़ी, पत्थर, गिट्टी, ये सब क्या करते हैं, इसे खराब कर देते हैं। A rough estimate of the quantity of dynamite required for gram of blasting rocks क्या होता है, तो वह होता है L square by zero point zero zero eight, इसका आंसर हो जाएगा। ये आपका फार्मूला, इसको याद रखिएगा। बाकी आ, और भी क्वेश्चन, अभी तो बत्तीस क्वेश्चन हुए हैं, बत्तीस क्वेश्चन हुए हैं, अभी भी बत्तीस आठ चालीस पचास अट्ठावन क्वेश्चन बाकी हैं, इसके हम लोग पार्ट टू करेंगे। बाकी आज के लिए अभी इतना ही, मिलते हैं फिर आज को, आज आपको सेकंड क्लास मिल जाएगी शाम तक, तो उसके लिए वेट करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।